आखिर रजत ऐसा क्या करने वाला है जिससे आशिका का बॉयफ्रेंड आशिका को छोड़ देगा या फिर आशिका खुद अपने बॉयफ्रेंड को छोड़ देगी? जैसा कि आपने एपिसोड में देखा कि आशिका अपने पति रजत को और अपनी छोटी बच्ची को इसलिए छोड़कर गई क्योंकि उस समय रजत एक साधारण सा एम्प्लॉय था और अब आशिका जिसके साथ है वो था रजत का बॉस। और यहाँ पर रजत ने आशिका के बॉयफ्रेंड को भी डरा दिया है। ये कहकर कि जिस तरीके से मेरी पत्नी मुझे छोड़कर तुम्हारे पास आई, क्योंकि उस समय मेरे पास पैसे नहीं थे, उसी तरीके से वो तुम्हें एक दिन छोड़कर किसी और के पास चली जाएगी, जिसके पास तुमसे भी ज़्यादा पैसे हो। तो यहाँ पर आशिका का बॉयफ्रेंड थोड़ा सा डिस्टर्ब होगा, क्योंकि उसे पता है कि जो लड़की अपने पति को छोड़कर मेरे पास आ सकती है, वो मुझे छोड़कर किसी और के पास भी जा सकती है। और अब आप यहाँ पर देखने वाले हैं कि आशिका अब दोबारा से अपने पहले पति यानी कि रजत के पास जाने वाली है, उससे माफ़ी मांगने वाली है, उसके सामने रोने वाली है। तो देखते हैं आगे कहानी में और क्या ट्विस्ट आता है। क्या रजत आशिका को माफ़ कर देगा या फिर रजत सभी से शादी करेगा, जो कि उसकी बेटी साइशा को देने वाली है माँ का प्यार। आप लोगों को क्या लग रहा है कमेंट करके बताएँ।